कि बेटियों को कम आँक ते हो हम बेटियों नेहे मवान छुआ है गीता कुरान पुरान छुआ है तो तीर कमान कृपान छुआ है गीता कुरान पुरान छुआ है तो तीर कमान कृपान छुआ है जल में थल में और अंबर में अरे कोई बताओ कहाना छुआ है हिंदुस्तान की बात नहीं हम ने यह विश्व महान छुआ है हिंदुस्तान की बात नहीं हम ने यह विश्व महान छुआ है और अब यह मुक्तिक देखिएगा कि बेटियां कितनी प्यारी है माँ बाप को तो लिए आप खुद अपने ही आप को पैदा होने से पहले ना मारो इने दो चुनों तीन कुदरत के इंसाफ को गी गोजब करते हिए अवधी भारशा का यह यही बहुत दिनों बाध यही मैं पढ़ रहे हूं मुझे सवाई के आने कपो आपके भीच में रखतीатели की तो के मंने पापाहिव का हमार ओभला एक अजन्मी वेटी के मंने पापाहिव का हमारो और मं यह प मंी पया हिए कहिके मुन्यां हमो का पुकारो भला कहिके मुन्यां का पुकारो भला लएके गोदिया उलारो दुलारो मम्मी पापा हो का हमारो भला का दर दर गयो बिट वापाए पढ्ठोलक बज़त रात दिन बिटिया पाए परोवत रहत रात दिन कहे किन हो युँ अंतर विचारो भला कहे किन हो युँ अंतर विचारो भला कहे किन हो युँ अंतर विचारो भला कहि के मुन्या हमो का पुकारो भला लई के गोदिया उलारो दुलारो भला मम्मी पापा है उंका हमारो भला कि कोन है उंजो पेटे मलावा हमें कोन अपराध कीना बतावा हमें कब हो दुनिया न देखा दिखाओ हमें जोन अपने हैं सबका चिनहाओ हमें अम्मा पेटेन महां का न मारो भला अम्मा पेटेन महां का न मारो भला कहिके मुन्या हम का पुकारो भला लई के गोदिया उलारो दुलारो भला मम्मी पापा है का हमारो भला और कहती है बेटी कि हमका बेटवन के जूठन खवावा कि हो उनकी फटहिन किताबें पढ़ावा कि हो अच्छी सिच्छा ओ दिच्छा दिवायो उन्हें खाली चूला ओ चौका सिखायो हमें बेटिया बेटवा का यक से निहारो भला कहि के मुनिया हमों का पुकारो भला लई के गोदिया उलारो दुलारो भला मम्मी पापा है का हमारो भला और यही बेटी दादा अपना आप तक का सब कुछ छोड़ कर जब बहु बनती है तब ये बंद समर्पित करते हूं आपके चलगों कि आपन हर चीज खोवा तो पावा तुम्हें मम्मी पापा से बढ़िके बनावा तुम्हें आपन तनमन समर्पन भिकए दीन है जिन्दगी तुम्हरे चर्णन मा धै दीन है अबना हम का आद है जे मा जारो भला अबना हम का दहे जे मा जारो भला कही के मुनिया हमो का पुकारो भला लई के गोदिया उलारो दुलारो भला ममी पापा है का हमारो भला एक बार जरा जोरदार तालियां बजाईए जरा हाथ उपर करके बजाईए जिस सहस्ता से उन्होंने सुनाया और उसी सहस्ता से आपने सिकार किया और हमारी बड़ी कवित्री डॉक्टर रुची चतुरवेदी ने खड़े होकर अगर अपनी बेटी को माल्यार्पित किया हो तो फिर आपकी जिम्मेदारी बनती है कि अपनी बेटी से एक गीत हम और सुने जरा जोरदार तालियां बजाकर मैं आदरनी कलपना जी से निवेदन करूँगा कि वो एक गीत और सुनाएं जी जी बिल्कुल जी जी अभी हो राएगा अर बात यहीं से शुरू करती हूं कभी जब वो बेटी का जन्म होता है वो आजाती है तो भी परिस्थितियां क्या होती है उसकी समस्या समाप्त नहीं होती है तो एक गीत आपके बीच में रखना चाती हूं हमारी सरकार भी उस चीज़ को आगे बढ़ा रही है ममी बीच ही में बंद क्यों पढ़ाई कर दी अभी मेरी क्या उमर थी सगाई कर दी अभी सखियों के संग मेरी आती चुक चुक रेल अभी खेला कहां जी भर गोटे गोडे यो काखे अभी जूला कहां जूला मैंने मिला कहां देखा भाई बेहनों के बीच अभी होती ठेला थेल इतनी जल्दी भी क्यों तुने मेरी माई कर दी अभी मेरी क्या उमर थी सगाई कर दी मम्मी बीच ही में बंद क्यों पढ़ाई कर दी अभी मेरी क्या उमर थी सगाई कर दी और बेटी आगे कहती है मासे के अभी तुने कहां मुझे रोटी बेल ना सिखाया अभी साथ कहां छोड़ा केले चल ना सिखाया अभी उगले कहां छोड़ी मम्मी कहना कहां छोड़ा बोलो मम्मी इसमें मेरी क्या भलाई कर दे अभी मेरी क्या उमर थे सगाई कर दे मम्मी बीच ही में बंद क्यों पढ़ाई कर दे अभी मेरी क्या उमर थे सगाई कर दे कि अभी जागे का हा मन में मेरे मीठे मीठे भाओ मैं तो कोकिला हूँ जानू क्या पपी है का सभाओ कुछ जाना कहा मैंने पहचाना कहा मैंने अपना लो अभी मुझे मेरा करो ना दो राओ क्यों सहेलियों में मेरी जगहसाई कर दे अभी मेरी क्या उमर थे सगाई कर दे मम्मी बीच ही में बंद क्यों पढ़ाई कर दे अभी मेरी क्या उमर थे सगाई कर दे और यह अंतिम बंद आपके बीच में लखती हैं कि मुझे रोको ना यही पे मुझे जाना बड़ी दूर मुझे रोको ना यही पे मुझे जाना बड़ी दूर मेरी हिमत ना तोड़ो करो सपने ना चूर मुझे पढ़ने दो मम्मी आगे बढ़ने दो मम्मी अपनी आखो में रखो ना करो नजरों से दूर मेरे सपनों संग मेरे भी विदाए कर दे अभी मेरी क्या उमर थी सगाई कर दे